नमस्कार दोस्तो आप सभी का अमारी यूटूब चैनल न्यूज अपडेट पल पे स्वागत है दोस्तो लंका पर्मेर लिग 2020 की शुरुआत होने वाली है दोस्तो आपको बता दे कि लंका पर्मेर लिग में टोटल मेचा मुकाबले 23 खेले जाएंगे दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको महिंदा राजपक्सा अंतराष्ट इस्टेडियम की ग्राउंड अपिस रिपोर्ट आपको फुल डिटेल के साथ बताने वाले वीडियो को कम्प्लीट देके वीडियो को लाइक वे शेर करें दोस्तो मेरा नाम है जगदीस और आप देख रहे हो न्यूज अपडेट पर यूटूब चैनल यहाँ पर आपको ओनली किर्केट मेच प्रिडियक्शन के वीडियो मिलते हैं आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें मोटिवेट करें दोस्तो लंका परिमेर लिखे सभी मेचा मुकाबलू की आपको कनफर्म रिपोर्ट्स हैं मेच तो चैनल दोस्तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वोट्सप नमर मिलेगा वाज़ा कि वोट्सप करें दोस्तो आपको बता देखी ग्राउंड घृचес ठे डॉमेश्टिक टीट टीट को टीटएंटी मेचा मुकाबलू की शुरुआत लंका परिमेर लिख्षे होने trustworthy धे होने वाली हैं अभी तक ग्राउंड पे दोस्तो कोई भी टीटफवनटी डॉमेस्टिक मेचा मुकाबलू नहीं खेला गया है अब क्ते है्-ठे T20, international का average score 131 run है दोस्तो, ground का high score को देखे थो high score यहापी श्रिलंगा team के ना 182 run है ground का low score यहापी दोस्तो, south africa team के ना 78 run है दोस्तो, आपको बता देखी, ground पर 150 यह कम का score अभी तक 5 बार बन सुका है मिधं ground पर 1070 plus का score अभी तक only 1 बार बना है दोस्तो ग्राउंड पे टोप प्लेयर्स की बात की जाए तो संग कराने दोस्तो यहां पे ग्राउंड पे अभी तक टोटल T20 वा ओडियाई में चा मुकाबल में 721 रन बनाए में बात की जाए बॉलिंग के तो बॉलिंग के अंदर दोस्तो थिसारा प्रेरा का नामा था जो भी तक ग्राउंड पे दोस्तो 18 विकेट ले चुके में दोस्तो ग्राउंड पे फेस्ट ओडियाई में चा मुकाबला 20 February 2011 में खेला गया था ग्राउंड पे दोस्तो फेस्ट 20 में चा मुकाबला फेस्ट जून 2012 में खेला गया था दोस्तो ग्राउंड की बात की जाए तो ग्राउंड दोस्तो 100 मीटर लोग है वहीं दोस्तो 100 मीटर वाइड है दोस्तो लंका परिमेर लीग का फैस्ट में चा मुकाबला भारती समय नुसार दो पर 3 पीम को खेला जाएगा वहीं दोस्तो चेकिन में चा मुकाबला भारती समय नुसार साम 7 बच के 30 पीम को खेला जाएगा पिछ रिपोर्ट की बात कीजिया तो दोस्तो आपको बतादे कि महिंदा राजवक्सा इस्टेडियम की पिछ बेलेंच नहीं पर बल्लेबाद जो बॉलर्स दोनों को मदद करती ही दिखाई देने वाली है लेकिन दोस्तो आपको बतादे कि यहाँ पर सुरुआती ओरू में फास्ट बोलर्स को मदश मिलने की उमीद है कोल मिलागे दोस्तों ऐसा कह सकते हैं कि गरांड पे अधिक्तर मेचा मुकाबले, लोइ स्कोरिंग मेचा मुकाबले देखने को मिल सकता है यहाँ पर दोस्तों बाविंटरी लाइन कापी लोग है इसी वज़ेशे दोस्तों यहाँ पर सक्के वाचो के भी आपको कम देखने को मिलेंगे ऐसा भी कर सकते हैं कि दोस्तों महिंदा राजपक्सा इस्टेडेम में देखतर मेचा मुकाबलू में आपको स्कॉर 150 के आसपास देखने को मिल सकता है दोस्तो लंका परिमेरली के मेचा मुकावलू में आपको रिपोर्ट या मेच टोस बसे शेशन के तो दोस्तो वीडियो के डिस्क्रिप्चिन में आपको एक वोट्सप नमर मिलेगा महाँ दकी वोट्सप करें उनका काम कापी कमाल का कापी बेटर है दोस्तो आपको बता कि लंका पर मेरली के सबी मेचा मुकाबलू का बिल्कुल सठीक एक कुरेशी के साथ प्रीडेक्शन आपको अमारे यूटूब चैनल न्यूज अपडेट पल पे मिलने वाला चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लिजे जिसे आने वाले मेच का प्रीडेक्शन सबसे पहले आपको मिल सकें दोस्तों आपको मारे वीडियो से लगाते हैं इसे लाइक वे शेयर करें धन्यवाद दोस्तों वीडियो और तक देखने के लिए